नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आप ये वीडियो जरूर देख सकते हैं। आज अपन बात कर रहे हैं भारत की मिनी रतन कंपनी के बारे में। नवरत्न कंपनियों में से एक और बड़ी कंपनी की बात अपन करने जा रहे हैं, जिसमें आप लोगों को मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल की कई ऐसे पदों पे भर्ती निकली है। परमानेंट है, सरकारी नौकरी है। अप्रैल के फर्स्ट वीक तक आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन प्रक्रिया इसकी शुरू हो चुकी है। भारत के सभी विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं। BEL की मैं बात कर रहा हूँ, भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के बारे में। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है, जैसे कि क्वालिफिकेशन में बात करें टेक्नीशियन से संबंधित जो भी क्वालिफिकेशन होगी, अगर उसमें आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप लोग इसमें ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड गाजियाबाद से बात कर रहा हूँ और ये वैकेंसी वहीं से निकली हुई है। पोस्टों की संख्या हंड्रेड के आसपास है और इसमें आवेदन आप लोगों को ऑनलाइन करना होगा। एप्लीकेशन फ़ीस भी आपको इसमें देनी होगी। इसमें एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आप लोगों को नौकरी मिलेगी। तो यानी कि सारा इसमें सब कुछ इस विज्ञापन में दिया हुआ है और ऐसा नहीं कि बिल्कुल सीधी भर्ती या इंटरव्यू के आधार पर नौकरी मिलेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। भारत के सभी विद्यार्थी, गाजियाबाद जॉब लोकेशन होगी, लेकिन भारत के सभी विद्यार्थी या महिला हो पुरुष हो किसी भी राज्य से हो, जैसे कि बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, हिमाचल या साउथी क्षेत्र से बात करें तो उधर से भी अगर आप हो, असम, सिक्किम वगैरह, तो आप लोग सभी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा पर्टिकुलर एक राज्य से नहीं निकली हुई जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ एक ही राज्य का स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर पाएगा। लेकिन अप्लाई करने के लिए आपके पास क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है। अगर क्वालिफिकेशन आपके पास होगी तो आप इसमें कहीं से भी किसी भी क्षेत्र से आवेदन कर सकते हैं। अब देखिएगा, विज्ञापन की बात करते हैं। विज्ञापन को पूरा शुरू करें तो करीबन ये पूरे दस पेज का विज्ञापन है और इसमें अलग-अलग जानकारी दे रखी है और पूरी डिटेल दे रखी है। यहाँ पे आवेदन की मैं सिंपल भाषा में बात करूँ, सबसे पहले आवेदन कब से होगा और कब तक इसमें चलने वाला है। आवेदन की बात करें तो आज हो चुकी है करीबन पच्चीस मार्च और पच्चीस मार्च से ही इसमें आवेदन प्रक्रिया शुरू, यानी कि तेईस मार्च से इसमें आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और अंतिम तारीख होगी इसकी करीबन छः अप्रैल तक, यानी कि अप्रैल का पहला वीक में ही इसमें आवेदन प्रक्रिया की अंतिम तारीख हो जाएगी। यानी कि ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि छः चार दो हज़ार बाईस होगी। The last date to submit the online application छः चार दो हज़ार बाईस, यानी कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा, वहाँ पे आप लोग छः चार से पहले पहले सब फॉर्म को सबमिट करवा दीजिएगा। अब इसमें सीधा क्वालिफिकेशन के ऊपर ले, लेके चलते हैं। डेट हो गई क्लियर। एप्लीकेशन फ़ीस की मैं बात करूँ तो एप्लीकेशन फ़ीस भी आप लोगों को इसमें देनी होगी, तो पहले ये वाली चीज़ कर ले, क्लियर कर लेते हैं। इसमें मैं बता दूँ सिंपल पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस आप लोगों को देनी होगी। अब S C S T category को और उनको यहाँ पे कोई पेमेंट फीस नहीं देना, उनके लिए बिल्कुल फ्री है, वो यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। पहला जो ट्रेनिंग इंजीनियरिंग की पोस्ट है उसके लिए दो सौ रुपये, और जर्नल हो S C S T O B C sorry general हो एस ओबीसी हो या फिर ईडब्ल्यूएस हो, उनको दो सौ रुपये। जबकि प्रोजेक्ट इंजीनियरिंग की बात करें तो यहाँ पे पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस देनी होगी। आवेदन ऑनलाइन एसबीआई कलेक्शन के द्वारा ऑनलाइन माध्यम से जमा किया जाएगा। अभ्यर्थियों से अनुरोध है कि भुगतान करने के लिए विवरण शॉर्टलिस्ट या एप्लीकेशन अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पर सबमिट करना होगा पेमेंट। तो ये चीज़ भी क्लियर कर लें। उम्मीद करेंगे कि ये भी पेमेंट का इशू भी खत्म हो चुका है। अब आवेदन करने के लिए क्या होगा, ये सबसे बड़ा सवाल ये होता है। यहाँ पे देखिएगा, भारतीय इलेक्ट्रिक भारतीय इलेक्ट्रिकल लिमिटेड एक नवरत्न कंपनी है, भारत के अग्रणी समाज सार्वजनिक लिमिटेड कंपनी, जिसमें नौसेना, इलेक्ट्रिकल ऑफिसर अधिकारी या फिर नियंत्रित संचार या स्वदेशी सुरक्षा, ऐसे कई विवरण हैं। इसमें बेसिक डिटेल इस कंपनी का दिया हुआ है। 350 से अधिक विभाग है इसके और अलग अलग राज्यों में इसकी संस्थाएं भी दे रखी है। आज भारतीय जो इलेक्ट्रिकल है गाजियाबाद से निकाली गई है, उसमें बीई बीटेक वाले विद्यार्थियों के लिए अप्लाई करने का मौका मिलेगा। यहाँ पे देखें सिंपल, यहाँ पर सबसे पहले देखें तो 23 मार्च का जो न्यूनतम योग्यता क्वालिफिकेशन दे रखी है, अगर आप 23 मार्च तक आपका रिजल्ट या डिग्री आ चुकी है वो विद्यार्थी इसमें अप्लाई कर सकता है। 18 से अट्ठाईस वर्ष तक का जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी सबकी यहाँ पे होगी और तीस हज़ार से पैंतीस हज़ार रुपये सरकारी सैलरी आप लोगों को होगा, ग्रेड पे आप लोगों को यहाँ पे दिया जाएगा, सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। तो ये भी आप लोग क्लियर कर लें। कुल 26 पोस्टें जो ट्रेनिंग इंजीनियरिंग में दे रखी है। इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो किसी भी मान्यता, किसी भी बीटेक वगैरह या इंजीनियरिंग कॉलेज से आपने fifty fifty five percent pass out कर रखी है तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये भी आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। सेकंड बात करें, सेकंड क्वालिफिकेशन है प्रोजेक्ट इंजीनियरिंग के लिए, तो इसमें टोटल वैकेंसियाँ दे रखी है सैंतीस और इसमें अट्ठारह से बत्तीस वर्ष तक का अप्लाई कर सकता है। इसमें इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है, इस प्रोजेक्ट इंजीनियरिंग के लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है, जबकि ट्रेनिंग इंजीनियरिंग के लिए कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया। अब इसमें सिंपल फिर से रिपीट करूँ, बीई बीटेक वाले विद्यार्थी अप्लाई कर सकता है, कहीं से भी हो, एससी, एसटी, ओबीसी, जनरल सबके लिए होगी। 40 से 35 या तीस हज़ार तक आप लोगों की सैलरी होगी। 18 से 32 वर्ष तक का या 38 वर्ष तक का विद्यार्थी आवेदन कर सकता है। रिजर्वेशन की सुविधा एससी एसटी कैटेगरी को मिलेगी, ये भी क्लियर हो चुका होगा। अब कृपया इसमें ध्यान देखिए, आयु सीमा में जो भी छूट मिलेगी वो एससी एसटी कैटेगरी को दी जाएगी। अब ये बेसिक डिटेल है, ये देखिएगा। शिक्षक योग्यता फिर से रिपीट करते हैं अपन, मान्यता प्राप्त कॉलेज, संस्था, विश्वविद्यालय, जो भी इंजीनियरिंग है, बीई बीटेक की क्वालिफिकेशन है, वो चार साल का कोर्स होना चाहिए। मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, कंप्यूटर साइंस हो, इनमें से कोई भी एक आपके पास होना ज़रूरी है, तभी आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उम्मीद करेंगे ये भी आप लोग समझ चुके होंगे। तो दोस्तों बाकी डिटेल फिर क्वालिफिकेशन की होगी, सिलेबस की होगी, एग्जाम डेट के बारे में होगी, सिलेक्शन प्रोसेसर के बारे में होगी, आवेदन के बारे में होगी, ये सारी चीज़ें इसमें दे रखी है। तो दोस्तों ये इसका वीडियो है, उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को काफ़ी हद तक पसंद आया होगा।
अगर अब ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, लाइक इसको 500 से ज़्यादा बढ़ा दीजिएगा। उम्मीद करूंगा कि सभी विद्यार्थी एक बार वीडियो देखेंगे तो लाइक भी ज़रूर करेंगे। अच्छा लगा, thank you, जय हिंद।